ओके सो आज हम लोग बात करेंगे sculpting brushes के बारे में। तो आगे क्या है देखते हैं हम लोग। sculpting और यहाँ पे मैं मैट कैप यूज़ करूँगा ये वाला। ओके और control D dynamic topology on कर लिया मैंने और एक मिनट मैं आ, ये भी ऑन कर लूँ शॉर्टकट व्यूअर। ओके और क्या चाहिए? जो साइज़ है वो मैं कर देता हूँ let's say eight ठीक है तो आज हम लोग को आज हम लोग किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं? आज हम लोग बात करेंगे ये जो आ, ये वाले जो ग्रुप हैं जो रेडिश ऑरेंज रेड टाइप के जो हैं brushes जिसमें है स्मूथ फ्लैटन फिल और स्क्रेप तो इनके बारे में हम लोग बात करेंगे जल्दी जल्दी। तो Smooth Brush को तो सभी लोग जानते ही हैं ठीक है। जैसे अगर मैं मान लीजिए पहले कुछ मैं क्रिएट कर लेता हूँ ठीक है। तो आ, मैंने ले लिया क्ले ब्रश और मैं एक काम करते हैं फ्लोर ऑन कर लेते हैं ताकि मुझे समझ में आए कि you know direction क्या है। हम्म। तो सपोज़ कि मैं एक नाक बना रहा हूँ ओके। तो जो नाक है कुछ इस तरह का होगा ओके। और फिर यहाँ पे बहुत बड़ा हो गया ये, तो ये लिया एफ और थोड़ा छोटा, हाँ जल्दी से बना लेता हूँ मैं, और जी एक कार्टून का नाक है ये। हम्म, तो ये होने के बाद से थोड़ा और डिटेल बनाते हैं इसको। ये भी कम पड़ गया। ओके ये है। उसके बाद हम लोग इसके उसको बना लेते हैं। और यहाँ पे हम लोग ये बना लेते हैं। यहाँ पे हम लोग ये वाला ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। ओके सो सी ओके, तो एक छोटा सा हम लोगों ने एक ये बना लिया, ठीक है, इसको ऑलराइट हो गया। तो ये, आ, ये और अंदर जाएगा, बहुत बहुत बाहर है। X X X and go inside, और यहाँ पे भी हम लोगों को थोड़ा क्रिएट करना पड़ेगा ऐसा, शिफ्ट सी। हम्म, तो ये हम लोगों ने एक बना लिया, ओके सी, और यहाँ पे थोड़ा सा तो आ, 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 यहाँ पे गैप हो गया, यहाँ पे ये सब होना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> अभी जो ये दिख रहा है थोड़ा, आ, पहले हम लोग बात करते हैं ये स्मूथ के बारे में, ठीक है। तो स्मूथ थोड़ा सा मैं you know इस तरह से कर लेते हैं इसको, okay happy, I don't know, ये कार्टून का है तो फिर थोड़ा आगे पीछे हम लोग कर सकते हैं इसमें, ओके। तो स्मूथ, Smooth Brush, ठीक है, Smooth Brush की बात करते हैं। तो जो Smooth Brush है बेसिकली अगर आप कुछ क्रिएट करते हैं तो उसको स्मूथ करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। अ, जैसे कि अगर आपने, अ, यही वाला मैंने यहाँ पे बहुत बार यूज़ किया, ठीक है, जैसे ये वाला आपको लग रहा है कि नहीं ये बहुत ही शार्प है, इसको थोड़ा और स्मूथ करना चाहता हूँ मैं, तो उसको आप यहाँ पे चलाएंगे तो इस तरीके से स्मूथ होना होने लगेगा। जैसे मैंने यहाँ पे शिफ्ट सी से इसको और शार्प करने की कोशिश किया, लगा, नहीं लगा, फिर मुझे लगा कि नहीं चलो इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं, तो मैं ये वाला ब्रश यूज़ कर सकता हूँ। बट आपको, या फिर आपने मान लीजिए कुछ ऐसा स्ट्रक्चर यहाँ पे क्रिएट किया सी, ठीक है, ठीक है, इस तरह से किया और आपको ये थोड़ा स्मूथ करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा अजीब लगेगा, ठीक है। तो स्मूथ करने के लिए आप ये वाला ब्रश यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, ऐसे बहुत ही आसान है। वैसे आपको ये ब्रश चूज़ करने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि जितने भी brushes हैं उसमें अगर आप शिफ्ट दबाते हैं तो वो Smooth Brush की तरह ही काम करता है। जैसे अगर मैंने क्ले ब्रश लिया हुआ है, ठीक है, और मैं काम कर रहा हूँ और मुझे ये स्मूथ करना है सिर्फ ये वाला पार्ट, तो मैं शिफ्ट दबा के इसको ऐसे ऐसे कर दूंगा तो ये ऑलरेडी Smooth Brush की तरह काम करता है, ठीक है। तो ये है <coughs> यहाँ पे ये क्या है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो स्मूथ का जो शार्पनेस, ये जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा है। ओके, तो मैं जनरली इसको या तो आप इसको कम कर दीजिए या फिर जो रेडियस है वो थोड़ा कम कर देता हूँ मैं। तो अगर आप हल्का दबाएंगे तो जो है स्मूथ वो कम होगा, ठीक है। तो ये एक तरीका है स्मूथ करने का। हालांकि स्ट्रेंथ थोड़ा कम ही रखे तो ज़्यादा बेहतर, क्योंकि अगर मान लीजिए कुछ आप डिटेल करते हैं, डिटेल क्रिएट कर रहे हैं और उसके बाद फिर उसको आप स्मूथ कर देंगे तो क्या होता है, स्मूथ का जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आपका डिटेल कम्प्लीटली ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो कोई डिटेल ही नहीं है इसके अंदर। तो जनरली इस चीज़ से बचना चाहिए। इनफैक्ट बहुत सारे आर्टिस्ट जो हैं वो स्मूथ जनरली बहुत कम यूज़ करते हैं, क्योंकि जो आप डिटेल क्रिएट कर रहे हैं, एक बार आपने अगर गलती से स्मूथ चला दिया तो डिटेल निकल जाता है। तो उसकी जगह पे वो लोग कुछ और चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर मैंने यहाँ पे अगर मैंने कुछ अगर क्रिएट किया, ठीक है, इसको अगर मुझे स्मूथ करना है, ठीक है, तो और भी तरीके हैं। जैसे मान लीजिए आप क्ले यूज़ कर सकते हैं, क्ले ब्रश, जैसे ये वाला क्ले ब्रश है, इसको आप अगर आप you know ऐसे ऐसा करेंगे तो भी ये जहाँ जहाँ पे आपको एज दिख रहा है उसके ऊपर आप एक बार चला देंगे। इसमें मेहनत ज़्यादा पड़ेगी आपको, बट ये दिखने में ज़्यादा नेचुरल लगेगा और अच्छा भी लगता है। सिर्फ नेचुरल नहीं है, दिखने में भी अच्छा लगता है, ठीक है। आ, तो <clears throat> ये एक तरीका है। आ, तो इसके अलावा एक मिनट, क्या हो गया, आम, क्या है, तो यहाँ पे स्मूथ अगर शिफ्ट करके करेंगे तो स्मूथ हो जाएगा सब, ठीक है। तो स्मूथ आपको समझ में आ गया, कोई भी डिटेल को स्मूथ करने के लिए। तो बेसिकली ये क्या करता है कि जो वर्टिसेस के जो पोजीशन है उसको वो एवरेज एवरेज कर देता है, ठीक है। आ, ये वाला और बाहर निकलेगा, सी, खैर इसके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं हम लोग। तो ये है स्मूथ। इसके बाद है फ्लैटन। फ्लैटन क्या करता है, अगर आप जहाँ पे भी ब्रश चलाते हैं तो वो उस एरिया को फ्लैट कर देता है। कहने का मतलब अगर मैं इसके ऊपर चलाऊं तो ये फ्लैट हो जाएगा, ये देखिए ये फ्लैट हो गया। आ, जो फिल है वो, और फिल और स्क्रेप, ये स्क्रेप मैं बहुत यूज़ करता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले भी वीडियो में कि अगर आप क्ले ब्रश यूज़ करते हैं तो दो तरीके से काम करता है। एक तो आपका ये इस तरीके से आप डिटेल क्रिएट करने के लिए, मतलब ऐड करना है, रिमूव करना है, वो सारा काम इससे आप कर सकते हैं अगर आप हार्ड प्रेस करते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद आप अगर हल्का प्रेस करेंगे तो फिर वो इस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो ये जो है ये एक तरीका है यूज़ करने का।
या फिर अगर मान लीजिए आप क्ले स्ट्रिप यूज़ करते हैं तो क्ले स्ट्रिप में आपको ये फंक्शनैलिटी नहीं मिलती है, तो आप क्या करेंगे, तो उस समय आप फ्लैट यूज़ कर सकते हैं या फिर Scrape Brush यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको साइज़ उसके हिसाब से रखना पड़ेगा, ठीक है। तो उससे भी आप स्मूथ कर सकते हैं। तो मुझे ये थोड़ा ज़्यादा नेचुरल लगता है क्ले ब्रश से भी। वो डिपेंड करता है कि आपका you know personal preference क्या है, बट मैं Scrape Brush जो है वो यूज़ करता हूँ इसके लिए। और आ, ये क्या हो रहा है बार बार, हाँ तो और दूसरा क्या है ना, अगर मान लीजिए आपका जो शेप है वो दिखने में अभी है, एक शेप है बट दिखने में काफ़ी मुझे ये उतना अच्छा नहीं लग रहा। अगर मुझे कुछ देना है, मान लीजिए कार्टून कैरेक्टर थोड़ा सा स्टाइलाइजेशन देना है तो उसके लिए बेहतर है। तो इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला एरिया थोड़ा फ्लैटर चाहिए तो मैं इसके ऊपर थोड़ा इस तरीके से चला सकता, प्लेन्स अब बना सकते हैं उसके ऊपर, you know, तो दिखने में वो थोड़ा ज़्यादा, हालाँकि ध्यान से बनाइए तो वो दिखने में आपको ज़्यादा बेहतर दिखेगा। ये इधर नहीं होना चाहिए। तो अभी देखिए इसका जो लुक है वो चेंज हो गया, ठीक है। अगर मान लीजिए आप उसको स्मूथ करने के लिए भी इस्तेमाल कर, करते हैं, वो मैंने आपको दिखाया भी, जैसे मान लीजिए जहाँ पे भी आपको स्मूथ करना है आप वहाँ पे एक बार उसको बस उसके एजेस पे चलाते जाइए, वो स्मूथ होता चला जाता है, ठीक है। जैसे कि एकदम हार्ड प्लेन अगर मैं क्रिएट करूँ ऐसा, यहाँ पे ऐसा, और उसके बाद एकदम शार्प नोज़ है इसका, ठीक है। तो एक शार्प चेंज हो रहा है प्लेन के अंदर। अगर आपको चाहिए कि नहीं तो थोड़ा स्मूथ कर सकते हैं आप ऐसे, बट ये दिखने में ज़्यादा बेहतर लगता है मुझे जी। ये बहुत ज़्यादा है बाहर की तरफ, हाँ खैर, तो आप इसको इस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्क्रेप, राइट। और फिल जो है वो इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट है, ठीक है। तो सपोज़ <clears throat> एक काम करते हैं, कहाँ इसका आँख बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। और जैसे मैंने अभी क्ले ब्रश लिया हुआ, इसको मैं हार्ड प्रेस कर रहा हूँ तो इस तरीके से हो रहा है, राइट। और इसको अगर यहाँ पे मुझे ज़्यादा करना है तो मैं क्या यूज़ करूँगा, मैं 100% ड्रॉ ब्रश यूज़ करूँगा। तो ये बहुत ही अच्छे से वहाँ पे ये होल क्रिएट कर देता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा और इस ये करना है तो मैं यहाँ पे ये स्क्रेप यूज़ कर सकता हूँ।
ठीक है, थोड़ा स्मूथ कर दिया मैंने यहाँ पे। तो इस तरीके से ये हो गया। अभी मान लीजिए मैं इसका कान अगर मैं क्रिएट करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे मास्क यूज़ कर सकता हूँ। एम, ये क्या आ गया, एन हटा दो, एन नहीं चाहिए। मास्क मैं थोड़ा सा इसका फेदर जो है वो हटा दूँगा, हार्ड ब्रश, और मान लीजिए मैंने यहाँ पे इसका कान बनाया, ठीक है। और क्या करूँगा मैं कि इसका मास्क को मैं कर दूँगा इन्वर्ट, और हम लोग ग्रैब ब्रश यूज़ करेंगे थोड़ा बड़ा, और इसको मैं सपोज़ कि थोड़ा बाहर निकालता हूँ ऐसा, और ये मैं इसका बना रहा हूँ कान। और जैसा मैंने आपको बताया था कि जो ग्रैब ब्रश है, ग्रैब ब्रश सब डिवाइड नहीं करता है मैसेज को, वो सीधा खींचता है। अगर मैं वायर फ्रेम में चेक करूँ तो देखिए कैसे इसने खींच दिया, ठीक है। तो अभी यहाँ पे अगर मैं क्ले ब्रश यूज़ करूँ थोड़ा सा, हम्म, तो सपोज़ कि मैंने कुछ ऐसा डिटेल यहाँ पे क्रिएट किया, एफ ऑल्ट क्लीन मास्क, तो अभी ये मास्क निकल गया। अभी इसको थोड़ा स्मूथ करना है यहाँ पे, तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा स्मूथ कर सकता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ हुआ है, इसको ठीक करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं क्ले ब्रश ले लूँ, थोड़ा सा इसको मा ये थोड़ा सा वॉल्यूम देके इसको स्मूथ कर सकते हैं ऐसे। आ, ये सब भी जगह पे है जहाँ पे देखिए, जहाँ पे डिटेल्स नहीं है, तो एक बार अगर मैं यहाँ पे क्ले ब्रश चलाऊंगा तो वो ऑटोमेटिकली सब डिवाइड हो जाता है। अगर इसको आप वायर फ्रेम में चेक करते हैं तो आपको ज़्यादा क्लियर मालूम चलता है। देखिए यहाँ पे ये है, इसको मैं यहाँ पे सब डिवाइड कर रहा हूँ और उसके बाद मैं इसको स्मूथ कर रहा हूँ, तो ये अच्छे से होता है। अभी ये बहुत स्मूथ हो गया वैसे, कोई बात नहीं। हम लोग पीछे की तरफ देखते हैं, क्योंकि मैं जो तो आपको दिखाना चाह रहा हूँ उसके लिए कुछ इस तरह का होना चाहिए। और ये बहुत अंदर की तरफ है, अभी मैं इसको थोड़ा बाहर ले सकता हूँ, बट अभी ये इधर है, इसको छोटा करके करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको अभी रहने देता हूँ मैं। यही है हमारा आ, कान, समझ लीजिए, ठीक है, एक कार्टून का कान। अभी ये पीछे चला गया क्योंकि मैंने फ्रंट फेसेस ऑन नहीं किया था, बट हम लोग यहाँ पे ध्यान देते हैं। ये जो फिल ब्रश है, ये फिल ब्रश अगर मान लीजिए सरफेस के बीच में ये जो गैप है, इस चीज़ को फिल करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे आप अगर जनरली अगर फिल करना चाहें तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप एक्स ब्रश यूज़ कर लें, या फिर आप क्ले ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं, बट टेक्निकली आपको फिल ब्रश यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही अभी देखिए जैसे अभी मैंने ये स्क्रेप लिया हुआ, फिल अगर मैं लेता हूँ तो आप इस तरीके से बहुत ही अच्छे से वो क्रिएट कर पाएंगे।
ठीक है, ये देखिए इतना नहीं चाहिए हम लोग को, ठीक है। तो ये फिल करने के लिए होता है। तो जो अगर मैं आपको ऐसे बताऊं, सपोज़ कि यहाँ पे मैंने आ, एक पीछे की तरफ लेता हूँ मैं एक, ठीक है, यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से मैंने क्रिएट किया और इसको स्मूथ किया और शिफ्ट सी इस तरह से कर दिया मैंने, ठीक है। तो जो आ, ये जो स्क्रेप है, स्क्रेप स्क्रेप और फिल एक दूसरे का उल्टा होता है। तो स्क्रेप क्या करता है, जब आप यहाँ पे इसको चलाएंगे तो ये क्या देखता है कि जो सबसे लोएस्ट प्लेन है वो क्या है। तो जो लोएस्ट प्लेन है वो आपका ये जो जो गड्ढा है, यहाँ पे जो गड्ढा दिख रहा है वो है। तो अगर मैं इसको यहाँ पे चलाऊंगा तो इसके रेंज में जो भी वर्टिसेस हैं, ये जो गोल दिख रहा है आपको रेड कलर का, इसके रेंज में जो भी वर्टिसेस है, इसको सारे वर्टिसेस को वो ये इस वाले प्लेन पे ले आएगा, ये लो नीचे की तरफ ले जाता है, ठीक है। तो अगर मैं ऐसा करता हूँ तो वो उसको उस प्लेन पे लेके चला जाता है, तो इस तरह से कर देता है। लेकिन अगर आप फिल करते हैं तो वो उसका उल्टा होता है। तो यहाँ पे आप फिल ब्रश यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो हाइट है, इस हाइट पे उसको वो लाने की कोशिश करता है। इसको आप यहाँ सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने स्क्रेप, अगर आप स्क्रेप यूज़ कर रहे हैं तो अगर आप कंट्रोल दबाएंगे तो फिल की तरह ही काम करता है, ठीक है। तो वो अल्टीमेटली जो है वो आपको यहाँ पे वो फिल कर देगा गैप। तो ये है आपका फिल, राइट। तो स्मूथ जो है वो स्मूथ करने के लिए है, राइट। फ्लैटन जो है वो फ्लैट करने के लिए है। अगर आप मान लीजिए हेड का पोर्शन इसको फ्लैट करना चाहते हैं तो आप फ्लैट कर सकते हैं, तो आपको वो दिखेगा फ्लैट हो गया, ठीक है। जो स्क्रेप है वो मैंने बता दिया और फिल भी मैंने आपको बता दिया। तो ये है, ये जो ग्रुप है, इस ग्रुप के सारे brushes मैंने आपको बता दिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं कि ये जो brushes हैं इनका क्या काम है जो येलो कलर के हैं।